अग्याइब दोस्तों नियू मिलन एकुरियम चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में दोस्तों देखने वाले हम है जो कि आप सभी के कर्मेंट्स थे प्रॉब्लम थे बार बार कुछ जो कस्टमर के रिपला आते मुझे उसके इसाब से दोस्तों आज का इ मेक्यूरियम में एक-एक करके मचली क्यों मर जाती है हमारी दोस्तों जो भाव करते हैं कॉसितनी बाते है कि यसी ने कहा होता है किसी से सुना होता है उतना पूरा करने के बाद भी हमारे टाइंग में दोस्तों जो इतनी अच्छी अच्छी हूपसूरत जो मशलिया है क्यों मर जाती है सभी का यही प्रावलम है यही रिजन है दोस्तों सब हर कोई इसी के ओपर महिनत करता है कि जो हम मशली मार्किट से शौप से आते हैं तो कि एक एक करके दोस्तों मर जाती है तो दोस्तों मुझे रिगुलर मैसेज आते हैं और कॉल जाद आते दोस्तों कि तो इसके अंदर सोचा मैंने की डायरेकली एक एक कॉस्टमर को दोस्तों मैं बताते बैठू तो नहीं पॉसिबल क्यों तो लगबग आपको सब्स्क्राइबर अपने तो 58 एट के सब्स्क्राइबर अपने है इस चैनल पे और सभी का का अच्छत हैं आप सभी का सपोड़ Sen 58 है दोस्तों 58 सब्सक्राइबर है लेकिन जब इतने लोग मुछे प्वाल करेंगे दोस्तों मैं किसको जवाब दे सकता हूं तो सुस्च दोस्तों तो मैंने यहां सूचाए कि मैं एक वीडियो बनाकर आप सभी के जो भी मशली मरने से related problem है तो यहां पर स्वाल करूँ तो दोस्तों चलिए अब हम देखते हैं कि हमारी मशली लाने के बाद में मरती क्यों है तो सबसे बड़ा problem होता है दोस्तों हमें पैंक की सही choice कर इस रहीं चैहिए यह में होना जुरी रेगुलर दोस्तों फर्स टाइम हम जब भी लाते हैं उनी को ज्यादा प्रॉलम होता है दोस्तों तो क्या होता है कि कहीं दर-दर से संजो छोटा सा एक बाउल ला लेते उसमें दो-तीन गोल्डन मशली डाल देते और हम घर में रखत द нравится है हमारा टैंक जितना बड़ा होगा अच्छी वात जितना लंबा हो गए अच्छी बात है जितनी हो सकतु हाई थोड़ी सी कम वोनी चाहिए लेकिन हमारा डू सकत है अगर इनके हमारा छोटा है tos कैंदर हम कुछ असी मचली रख alternatives have वह हम रख सकते हैं ऐसी वीडियो में हम देखींगे तो दोस्तों में सब के lieto के लिए मैं बताता हूं को तो यहां पर हम देखेंगे मचली बरने में ठोटे में 12 बताने माला हूँ 犯हेंगे फारा टोपिक के अंदर है तो हमारी मचलियां मरना टोटली बन हो जाएंगी और दोस्तों ये वीडियो मुझे इतनी 100% ग्यारेंटी ये वीडियो आप अगर देखते हैं पूरा हमको फालो करेंगे समझने के बाद दोस्तों दोस्तों हमें सत्षु निकाना हूं तो यह हमें करना है है कि इस वीडियो को पूरा तो हमारे experience का एक हिस्सा है जो मैं करता हूँ दोस्तों मशली के लिए तो दोस्तों यसी के अंदर मैंने दोस्तों अब है तो इसको बारा देखेंगे तो मशली अपनी एक भी नहीं मरी तो फ्रेंड्स यहां पर किसी ने मुझे कमेंट्स का मुझे बताया है कि सर हमारे मशलीय मुझ साहिए तो इस्कार मैं विश्चे लिए क्यों मरती है इस जायते में सब्सक्राइब करें ना चरका कुल देखेंगे इंफॉरमीशन होने चाहिए तो Kompl esta Stunden ओन हौने चाहिए वरना दोस्तों हमें amen कभी भी धौकादयाक होती है दो सबसे पहला दूस्तों हमें हमारा चप लाथे हके हमारे घर में दोस्तों तो उसमें सबसे में रोल होता है वोटर का पानी जब हमारे अक्यूरियों में हम डालेंगे तो कौन सा डालना चाहिए सभी के प्रॉल्लम दोस्तो तो इसके उपर पानी के उपर डीटेल में पूरी डिपने इंफॉर्मिशन तो हम देखेंगे अगले वीडियो में लिए कि इ में कितनी information ले सके तो यहां पर दोस्तों पानी कौन साच दालना चाहिए तो पानी दोस्तों मेरी तरफ से एक आपको ज्यादा लोस्तों सरकारी नल के तुम हमारे घर में पानी आता है हम यहां पर उसको फौंदर उसकी बारिश का मोसम है बारिश के मोसम में उसके अंदर क्लोरिन जादा डाला जाता है या उसके अंदर दोस्तों जो बैक्टिरिया होते है हम फूल उसको मानने के लिए कोपरेशन वाले नगर पालिका वाले दोस्तों उसके अंदर कुछ केमिकल मिलाते हैं वो केमिकल दोस्तों हम सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसाइब हमें समझलो यह हमारा कि आchnी गानी पहले हम एक दिन पहले वह जो बाहर श्टोर किया पानी हो सके। चत्की क्योंकिए ओपासsters टाकी में होगा घर में कहीं होगा उस पानी को दोस्तों हमारी स्ट के रूम में हमारा टैंक रहेगा उसी रूम में लाके हम थो एक बिक जो या एक खने ड़े में ड्रों में ब priority यह हो गया उसके बाद दोस्तों जब हम यह हमारा की टैंक होता है उसको पानि जब change करनेगा है तो अगले दिन दोस्तों का पूरा पानी और ये वाला जो हमने स्टोर के ऊअ उसको पूरा हम डाल देंगे तूस्तों कैसा पानी चेंच करने का उसके उपर तो आपन queo वीडियो बनाएंगे क्यों तो यहां तो बताना ठीक नहीं तो हम उसको निकाल कर डाल देंगे डाले के बाद दोस्तों हमें है तो सही लिक्विड की सही मेडेसिन की चॉइस करना है अच्छे क्वालिटी का मेडेसिन यूज करना है जैसा कि रेगुलर हमने सब नल वाला जो बन नहीं है और हमारे कुछ नहीं जो शॉपकी पर सोते हैं नहीं जो के दोस्तों अपने बेनिफिट के लिए तो कस्टमर को बता देते टैंग लिजाओ मचलियां लिजा सब टॉटल लिजाके स्टार्ट कर दो तो यहां पर हम देखेंगे हमारा जब भी टैंग आता है घर बनता है उसके लिए तो यूज करना होता है तो वह वाला जो मेडिसिन दाल देंगे दोनों दोस्तों जैसा के नया टैंक है तो जहां तक हो सके जब हम टैंक लाते हैं तो दोस्तों हमेरे टैंक अंदर वानी को तो रिसाइकल करना है साइकलिंग करना है दोस्तों लगबग हमारा पॉटर लाने के बाद 2-3 दिन तक हमें तो पानी को अच्छे से उसको इंदर एक्यूरियम में दाल के फिल्टर में सिर्फ नौर्मल इवीडाओट फिश के चलाना है उसके बाद में हमें तो जिस एक्यूर आता है उस मेडिसीन अगर हम यूज करेंगे तो दोस्तों उसमें अभी मचलिया मिरने का रिजन आता है दूसरा कि हम जब पानी चेंज करते दोस्तों नया नया टाइंग होता है उसके अंदर ठीक से एससरी बराबर कंपलेट नहीं होती है को उनको उससे लगानी हुए भी कर दोस्तों यह हमारी मचलिया मर जाती है करना चाहिए ढहिने की जुरूरत नहीं हुए चाहिए अरह कर है चाहिए कर्utan कि अंदर जो भी कच्रा होता है कच्री को हमирat हगे यह तो यह चो सुन्सक्राइब कर आधर निचरा से निकल जाएंगे रीचे तो यहां कि देखेंगे तो अमोनिय लेबल कम हो जाएगा जो के मरनी फीश मरने का मशली को मरने का मरने का बी लड डो Сबीना दालते है तो सभी कस्टमर कीसमने से लगफश्ची में से के पाणी नया दालने से मशली टिकेंगे तो मशली टिक निए को मैंने जैसा भी समझेब पाणी के बारे में बताया हम पानी को क्या क्वालिटी इस टाइप से में कि यहाँ पे हम देखेंगे हमारा जो टैंक है ऑक्सिजन लगाना है जैसा कि दोस्तों मान लोग हमने बाउल ला लिया है चोटे टैंक ला लिया ऑक्सिजन लगा लिया तो यहाँ पे होता क्या है कि ज्यादा ऑक्सिजन हो जाता है कितना oxygen कैसा oxygen होना चाहिए तो हम देखेंगे तो oxygen भी दोस्तों बराबर level में होना चाहिए तो इसके उपर भी मैं दोस्तों अलग से आपको वीडियो बना कि आपको oxygen के बारे में detail एक separate बता देंगे तो हमेरे time में oxygen machine लगाना ज़रूरी होती है आपको oxygen machine है तो हमने लगा लिए उसके बात होने वाला क्या हमने water भी दाल दिए medicine भी डाल दिए oxygen भी लगा लिए अब होता है पानी गंदा पानी गंदा होने के बाद हर किसी को तो मजबूरी है पानी चेंज करने का पानी चेंज करें तो और मचली मर गई इसके लिए दोस्तों हमारे पास में एक option होता है filter तो दोस्तों filter के अंदर बहुत सारे अलग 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 इसके अंदर पास में दोफिट का टांक एक रेगुलर होता है तो दोफिट के अगर हमारे एक उरियों होते है उससे छोटे होते उसके अंदर यह तो शॉप कीपर पता नहीं कैसे कैसे अपने हिसाब से माल बेचनी कि साब से क्या करते हैं कि मैंने ज्यादा तर कस्टमर के मुझे इस वह जो कॉल आते कोच्चन पूछते दोस्तों या मैसेज आते हैं कि उन्होंने क्या किया इंटरनल लगा लिया जो के प्रेशर में चिपका हुआ रहे तर प्रेशर में फूल टू ऑक्सिजन छोड़ता है और उसके अंदर से नीचे से पानी खिशके सामने पेकता है दो दोटों तो दोस्तों फीश है उसके प्रेशर में खीच है कीच हाती है सामने से प्रेशर चलता तो उसके अंदर फीश अपनी विख होती है दो फीश उसके बाद one episode eight तो महने बर में पुरा खलास तो दोस्त ऐसा नहीं होना चाहिए तो हमारा जब भी हमारा रेगुलर फिल्टर होते हैं उसके हिसाब से सही फिल्टर का च्वाइस करना है सही फिल्टर को उसके ऊपर तो हम अगले वीडियो में वह भी उताओंगा तो यहां पर हम देखेंगे चाहिए फिल्टर के लिए दोस्तों बी अफ टू या एक्सवाइट वीट रेगुलर दोस्तों हमारा जो भी ग्लास होता है उतनी हाइट का में तो स्पंज फिल्टर लगाना होता है स्थिल्ट शूष्टल लगाएंगे तो हमारी मंशिया दोस्तों ठीक रहेंगे क्यों तो होगया Vä नहीं कर रहे तो यहाँ पर सब्शोण फुस्टर बड़े साइस की हमारे टो उसके prawd तो विट आपको आगले वीरी में बताने माले तो यह हो गाया दोस्तों यहापि फिल्टर का सभी होना जरूरी है फिल्टर के बाद दोस्तों आती है medicine की बारी medicine अच्छे वालिटी का यूज होना चाहिए दोस्तों जो के medicine का shopkeeper देते है तो आपन भी थोड़ा care कर लेना ज़रूरी है कि shopkeeper अपने benefit के लिए कोई साधे local company का medicine तो नहीं दे रहे आपको medicine में अच्छे quality का medicine होना चाहिए दोस्तों medicine के ऊपर भी अपना पहले भी video बना है आगे भी video रहेगा दोस्तों तो medicine का सही चोईस और medicine का सही चोईस दोस्तों इसके बाद में होता क्या है कि shopkeeper बता देती यह blue वाला medicine है इसमें डाल दो कितना डालने का है थोड़ा सा निला निला पानी हो जाएंगा न उतना डाल देना दोस्तों यह इतना medicine हम जो डालते हैं उसका भी कुछ प्रमान होता है उसको भी सही calculation होता है उसी calculation में डालना होता है दोस्तों हमें यह पता नहीं रहता है कि हमारे tank में पानी किता है दोस्तों पानी किता है यह पता नहीं तो medicine के अंदर दोस्तों होता क्या है कि जैसा कि समझ लो हमारे में हर कंपणी का अलग-अलग क्यालकुलेशन होता है लेकिन कॉमन क्यालकुलेशन में बता रहा हूं जो के मेडिसीन हमें यूज करना होता है एंटी फंगस का हो वाइट स्वोड का हो या दोस्तों ब्लू मेडिसीन पिंग मेडिसीन गिरियन मेडिसीन अलग-अलग मेडिसीन है यह सभी medicine हमारा anti-clorine है तो यह सभी अगर हमारा tank लगबग 1 by 2 है अगर जिसके हैट सभवा फिट तक 15 इच तक होती है तो उस time में दोस्तो 70 लीटर पानी बैठता है 70 लीटर में दबस हमें तो 2-3 धकन medicine डाल देंगे तो निला निला हो जाएगा और अंदर anti-clorine का डाल देंगे तो उसमें तो कोई पता ही नहीं चलता medicine कम गिर रहा जादा कितरा इसके लिए कारण हमारी मचलिया पूरी मर जाती है तो दोस्तो ऐसा नहीं होना चाहिए 70 लीटर का हमारा जब टैंक है 7 ml medicine हमारे तो अंदर जो भी medicine है जैसा फंगल वाला medicine blue वाला है blue वाला medicine दाल देंगे blue वाला गर medicine हम डाल दिये दोस्तों तो उसके बाद में anti-clorine medicine अच्छे quality का ब्रेंड लेके 7 ml है तो वह भी डाल देंगे तो medicine का calculation है तो लगबग है तो medicine के उपर ही लिखा होता है company के साब से उसको हो तो हम calculate करके हमारे डाल सकते हैं तो medicine के बाद दोस्तों आती है बाद समझेवों नेक्स हमारा पॉंट आता है वह temperature का दोस्तों जैसा कि हमने सब पूरा calculation सब राइट किया पानी ला लिया साथ दिन इस टोर किया क्यों तो customer मुझे बोलते सर आपने बताया था साथ दिन पूराना पानी ले लिए मैंने साथ दिन पूराना पानी ले लिया medicine बताया था दोस्तों medicine भी मैंने डाल दिया लेकिन दोस्तों तभी हमारी मश्ली मर रही है तो होता क्या है कि अलग-अलग season है इस season में हमें हमें सर्धी करनी होती है इस cette type से दोस्तों यह सोचने वाली बात है हमारी मश्लिय कंटीनि पानी में रहती है थार ठाल को बचाने के लिए हमें दोटी मेहनत कर रहे हैं तो यह दोस्तों इसके अंदर हमें पाणी वानी सबको भी तो भी मश्ली मरेंगी क्यों मरेंगी दूस्तों टेंपीचर के बारे में तो जैसा कि देखते हैं हमारा जो एरेगुलर टेंपीचर होता है यहां पे क्या है 2422 अभी विंटर सीजन चल रहा है बारिश आती है कभी धूप आती है कभी तो इसके अंदर टेंपीचर मेंसमेचिंग होता है इसके लिए दोस्तों हमें सबसे पहले तो थर्मामेटर का ज़रूरी लगाना होता है चेक करना होता है कि थर्मामेटर हम लगाएंगे हमारे एक्यूरियम में तो हमें पता चलेगा कि हमारा जो एक्यूरियम है मश्लियां क्या बोल रही है में किया बोल रहा है कि अगर 18 से कम होता थो मिशली को सर्दी हो रही है उसके बाद स्फ lassan 32 से страш जाता है तो हम संजेंगे मस्ली को गर्मी आप हमें हममें लगाना है या में लें लगाना तो 28 डिगरी से कम अगर हमारा पानी वर्टर का या घ्रता ए तो हम अगर दोस्तों हीटर लगा लेंगे तो बहुत सारे कस्टमर की यह रहते कि पानी हमारे ज्यादा गरम नहीं हो जाए या थंड़ा नहीं यह घरमे का यह कोई तो समर्सेबल वाला एक्वरियम का हीटर आता है उस वेटर को हमें तो हमारे टैंग में लगाएंगे वह भी दोस्तों कितने लिटर में कुण सा लगाना इसके उपर भी बहुत सारे कंफुजन है तो कॉमनली दोस्तों लगभग हमारा जब टैंग अगर सेवंटी लिटर का है तो सो वेट गाएंगे तो ठीक रहेगा तो सो वेट का वीटर दोस्तों 28 डिग्री सेल्सियस पर हम सेट कर चाल के यहले हैं तो सब्सक्रीenger तो सब्सक्राइएश दे चांध में खाने तक भीलतियों है चीकलशनव परसी अभाचिएशन करा Я्युद मेरे आ सब्सक्राइएख तो जैसे कि मशली को खाना कितना भी खिलाते रहेंगे तो वह क्या होगा कि पेटी के अंदर जाकर फुल जाएगा उसको हजमनी होगा दोस्तो तो उसके अंदर हमें मशली के साइज के हिसाब से क्याल्गूलट करके फूट को देना होता है कि तो ऑफिटिंग हम चब भी करेंगे तो मशली के अंदर फेपडों में जाकर पेट में जाकर खुलने से दोस्तों उसके अलग-उलग टाइपस के infection उते, dises होते मशली मर जाती तो दोस्तों हम ऑफिटिंग बिल्कुल भी नहीं करेंगे और फिटिंग फिश को फीड़ करते हैं तो हमारा जो खाने का डिपा होता है हो सके तो एक ही चक्स के हाथ में वो रखना जरूरी होता है क्यों तो होता यह जिसकी नजर पढ़ती है घर में मशली को देखने के बाद वह आकर सभी लोग तो खाना डाल देटे खाना डालने के पाद एक ताइम दो टाइम भी रिपीट हो जाता कोई कैलकुलेट नहीं होता है दोस्तों कभी सबेरेज दोपर शाम जो भी कैलकुलेशन है आगे पीछे होने से भी हमारी मश्लियों का डाइजेस सिस्टम है तो सही से वर्क प्रॉपरली नहीं करता है उसके लिए दोस्तों ह हमें तो दिन से सघ्ज दो में फिष को अच्छे से करमें उसके बाद दोस्तों आती है कौलिट के ऊपर नहीं जाते हुए हम थोड़ा सा सर्च करके अख्वली यह बेश्प कालिटि यह नहीं होना चाहिए जैसा किसली हमें या अगले टाइम में उस से अच्छा बेश्ट वे अलग अलंग फुट के टाइप 먼isk comes every project के टाइपने करें उस में से अलग अलग हमें तो फूट को देना चाहिए वह यह लेक्षे हैं यह इस टाइब किया तो यह ऊसली और मज़ी घरएगा सयृवे DR. बिल्कुल नहीं करें ना थोस्तों कम करें अगर और भी दोस्तों उसके अंदर आपकर हमा समझ लो ऐसा होता है कि दो दिन चार दिंग लिए बाहर चले जाते तो क्या करते कि थोड़ा सा इतना ज्यादा फूड लेकर हमारे टैंग में डाल देते और समझ लेते भी चार दिन म मशल Desktop खाकर तो यह स्ची अगरी दोस्तों घीजिया कि मरने अलए मरने वाली समें ऐसे कि तो रूदा जैए प्मेंट में घंपाइए तो चलिए दोस्तों अभी हम अगले point के आते हैं यहां हम दोस्तों देखते हैं कि हमारा tank cleaning अब tank cleaning सबसे main एक अहिम रोल होता है दोस्तों कि हमारा जब हम पानी चप change करते हैं तो उसके अंदर हमें तो सही process में सही तरीके में हमेरी पानी को change करना होता है और दोस्तों यह देखना जरूरी होता है कि कौन हम किसे idea कैसे ले रहे किसके अंदर होता जोस्तों कोई भी आ गया कुछी नहीं किसी ने कहा किसी ने सुना चल जाता इसके बाद में मचली मर जाती है दोस्तों तो हमें भी है तो ऐसी information लेना चाहिए जो के समझ लो कई सालों स तो जिसके उसी उसी फिस के line में जिसकी field है जिसके practice अचही है उससे हमें तो suggestion लेंगे तो पानी कैसा रखना कूम सा रखना सब तोटली बाते का दोफ्ट को हमें ध्यान रखना devrait है तो यहां पर हम दोस्तों पानी cleaning चेंज करने के अंदर ही हमारी फिश मट्थी है इसके उपर पहले भी मेरे बहुत सारी वीडियो बने है अभी आपने पानी कैसा चेंज करना इसके उपर भी अपने को एक वीडियो बनाकर पूरा डीटेल स्टेप बाइस टेप में आपको समझा दूंगा तो दोस्तों यहां पर अगले टाइप पॉल्य यह तो अगले यहां टाइट्पिक पर आते हैं जयसके हमारा पॉइंट है एक निमबर का है तो दोस्तों यहां पर हम देखेंगे आउट निम पर पहलंक हमें तो लाफ का इस सिस्टम लाइट लाइस भी बहुत ज़रूरिय होता है दोस्तों क्य सब्सक्राइब देते हैं उसके उपर बस क्या होता है कि मश्लियों को समझ भी नहीं आता या कैसा लाइट देना क्या देना हम घर में से क्या करते हैं कि एक अधा बड़ा सा देना कि दोस्तों दिन में तो लाइट चलती है लेकिन रात में हमारा जब एक्यूरियम दिखना चाहिए इसके लिए ने लाइट रात में लाइट दोस्तों नेचरल सोचने वाली बात है कि जैसा हम समंदर में मश्लियों को देखते हैं तो उन लोगों उनको 24 आवर्स तो यहां पर हम देखें को दोस्तों 10-12 घंटे हम लाइट रख सकते वह भी फुल फोकस वाली लाइट बिल्कुल नहीं चलेंगे और दोस्तों लाइट लगाने के पारे में भी हम जितनी हो सके समर सेबल वाले लाइट लगाएं क्यों तो हम नॉर्मली लाइट अगर कुम से लगाएंगे गिर जाएंगा तूट जाएंगा उसका टेंपिचर कम हो बिगर सकता है इसे सके समझे हमारे टैंक में गिर गया शौट सर्किट हो गया इस कारण दोस्तों अलग-लग से यह जो ला करेंगे धीमी सी हलकी सी लाइट जो के हमारी मचलियां दिख सके उतनी हमें लाइट लगाना जरूरी होता है इसके बाद में नेक्स दोस्तों सब हम यह करने के बाद होता क्या है सबसे बड़ी गलती हम करते हैं कि शॉप में चले गए एकुरियम में और हमापे देखे तो म के कीपर को बोलते है कि इस में इसमें से दो इसमें से दो यह दस की हमें दो मस्री देए यह बेस्ट ayamас को में बहुंत हम से दिखर आप Alrighty हम पर होता है कि उसके इस बाद है उसके इस बाद है उस आड़र मजली कि यह पहले रखनी श्ताइंग छोटा है मश्ली बीस मश्ली डाल रहे तो इसके अंदर अमोनिया लेवल बढ़ने वाला है तो इसके अंदर बैक्टिरिया जो भी है जाएंगे मश्लियों को अलग लग दिसस आएंगी प्रॉब्लम आएंगे मश्लीओं को फिंडूर् विंडूर्ट अलग से वी लड़ाई जो अटैक करेंगी दूसरे फीश पे तो फिश मरने वाली बिल्कुल है कर नहीं यह बोली तो इसके अंदर हमें है तो यह कैलकुलेट कर लेना होता है पहले यह सोचना होता है कि शौप कीपर से पहले बोल दो भाई कि देखो जो मशलियां साथ में रहती है एक साहत में उन मशलियों को हमें नई तो फिर एक इ Kelvin इस लेंगे तो Aить इस के लाइन में हम कैटेग्री में कौन कोई सब क्विश रखते हैं उन फिषए स्कुलो तो दोस्तों इह पर हमें च्वाइस करना होता है कि मशलियों को एग्रेसिव नॉन एग्रेसिव कौन सी मशली किस मशली के साथ रहेंगी इसको हम क्यालकुलेट करके शॉपटीपर से पूछ कर थोड़ा साइस का श्टड़ी करके पहले एडिया लेने के बात दोस्तों हमारे टैंग में मशलीया रखेंगे हमारी मशलीया सब साथ में दोस्तों तो इसके अंदर हमें तो यहां देखना यह होता है यह मैं बता दू दोस्तों कि आने वाले जो वीडियो आपको पहले मिल जाए तो उसके लिए प्लीज दोस्तों को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले दोस्तों तो यहां पर हम देखेंगे वाले जो नहीं मारने वाले एसी फिश रखेंगे तो दोस्तों यहां पे शॉपकीपर्स गरबड में कौन सी भी मशलिया देने के बाद भी हमारा काम यह बनता है कि मशलिया जब हम डालते हैं के बाद में थोड़ा सा अबसर करें कोई मशली किसको टॉचर नहीं करें तो यह म पीपर्स के पास में ही जाना ब्रूरी है और उसदों हमारे टाइम में हम और नहीं लगाते हैं तो उस टाइम में यह सब होती है कि हमारे पास में जो फैन्र चलते है सब लोग तो लौह लेते लगाना जब फैन चलते इसी चलते या दोस्तो बाहर से थंडी हवा आती है तो यह हमारा जब टैंक है यह टैंक पूरा टोटली ओपन हैने के बाद में पानी का टैंपिचर कम हो जाएगा पानी थंडा हो जाएगा इक हो गया का है है उसके बाद होता है क्या है ला लेते हैं लाने के लानी पास नालते तो उसके लाए और मशली दोस्तो उसको खुद निहीं देता है इसका इतना बढ़ और मुझली को समझता नहीं दोस्तों क्यों तो जहां से फॉर्म में थी तक आई है उसका कैसा माहूल था वहां पर मशली डिश्टब होने से दोस्तों डाल सकते लेवल कम कर सकते जब भी मशली हमारे पास आती है वह मेडिसीन दालेंगे दोस्तों उसके साथ में होता जाए ज कभी इदर है उदर है कहीं पर घर में हम कुछ काम में बीजी है हमारे टैंग में उपर कवर नहीं है तो यह मशली दोस्तों यहां पर जब हम डाल देंगे क्यों में तो मशली जम मार के बाहर आ जाएंगी जब दोस्तों मशली बाहर जाके आने के बाद में दोस्ता हम उसको एक में रेगुलर रहती है उसको लेकर डाल देते बच्चे बच्चों को समझता नहीं कि खाना डाल देते तो दोस्तों यह मचलिया है तो यह तो रोटी तो रधाने के बाद में उसके खाना भाघए और दोस्तों हमारे टाइम में कवर लगाना भी बहुत ज़रूरी है उसके अंदर हम कवर लगाएंगे तो सही हमें तो लाइट को फिटिंग कर सकते और दोस्तों कवर लगाएंगे तो बेलकुल उसको है तो हमें एक साइट से दोर भी दिना होता है फुटिंग के लिए अंदर ऑक्सिजन के क्यों मरती है मशली को कैसी रखना है सभी आपने इस वीडियो को देखा और दोस्तों बहुत सारी अलग-अलग इंफॉर्मेशन है एक वीडियो में बिल्कुल कवर नहीं हो सकती तो दोस्तों यहां इससा कि हम इससे पहले आप सभी को पता है कि दो वीडियो मैंने बनाए ह मशली क्यों मरती कैसी उसको कैसे केर करना है दोस्तों और यहां पर हमारा वीडियो काफी बहुत बढ़ा हो चुका है दोस्तों और आपने अभी तक के देखा बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत-बहुत थैंक्स दोस्तों कि हमने मशली का है तो कैसे केर करना है इस वीडिय आने वाला हूं कि हमारी मचली 10-15 साल तक कैसे जी सकती गोल्डन भी गोल्डन में भी क्या-क्या केर करनी होती है यह सभी वीडियो को मैं लेके दोस्तों आने वाले टाइम में बहुत जल आऊंगा दोस्तों तो इसकी जो रह वाली जो इन्फॉर्मेशन दोस्तों आने वाले आotomayor वीडियो में देखेंगे और सभी को रिक्वेस्ट है दोस्तों कि हमारे पास जब अंक्यूरियू मैं है ये हमारे दोंसरों पास प्रहिएम है तो इस वीडियो को ज्रूर शेर करें और चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करने लिए कहें क्यों तो दोस्तों मेरी हमेशा यही कोशिश होती है कि हमारे जो टैंक है कैसे इदम ब्यूटी फुल दिखें कैसे मश्ली हमारी मरने से बचें मश्लियों को कैसा हम बचा सकते अगर कोई मश्लियों को डिसस हो चुके है दोस्तों तो उसका हम की स्टाइट से और मिंच्ति को सकते हैं तो दोस्तों और अगले वीडियो में गेलों कर लिया अपना टाइम देने के लिए और अगले वीडियो नोय दोस्तों लाइंक हाए कर contam